वेलकाम, वेलकाम, वेलकाम टु मुहारिशी बालमी की इंटरेशनल यारपोर टार्मिनाल वान वायददाधाम 13 दिसेंबर 2023 अईदधाधम यारपोर पाब्लिक के लिए फास्ट ओपेन हुआ था आदधाधम यारपोर नियारस रेलो स्टेशन इस भाइजागवध जंचन रेलो स्टेशन धिसेंश एप्रक्स 3.5 किलोमेटर एंटरेश्यक के लिए किलोमेटर और मूटर जरौनेंटा स्टेशन फास्त्र क्या राप्र से कॉन कॉन से फेसिलिटी एविल एविल है आप अगर फर्स्ट टाइम ऐद्धाध्रम एयरपोर्ट से ट्राभेल करोगे अपका कोबीड गाइडलाइन क्या होगा नया रूल या लग हुआ है अल्डियल इंफर्मेशन आपके साथ ए वीडियो में वान बाइट वान स्यार करू मेरा फ्लाइट टाइम है 11.55 एम काफी टाइम है और इहां पर देख सकते हो स्री जन्मभूमी तीर्था खेत्र एस साइड में है यह है गेट नमबर थ्री और सीकुरिटी आप देख सकते हो जबड़ तस्ट सीकुरिटी है मेरा 2324 को दर्सन हो गया तिसरा दर्सन बाकी है फ प्रश्रक्शन का काम चल रहा है और इएरपोर टर्मिनल 1 एराइवल एरिया में अंली टू लागेज बेल्ट एविलेबिल है एराइवल एरिया में आप बड़ा सा एक रामायोन पेंटिंग देख सकते हो और बीच्जादा बड़ा नहीं है एराइवल में आपको रामायोन अपसेरत पेंटिंग देख सकते हो अभी हम एरपोर्ट से बाहर आ गए एप पूरे एरपोर्ट के डिजय टेंपल स्टाइल में बनाया गया है अभी के टाइम में एरपोर्ट में अराइवल गेट है ओनली वान एरपोर्ट के बाहर इलेक्रिक बासेस, टोटो, कैप मिलता ह राम जन्मभुमी ओईतधम टेंपल जाने के लिए मेरा फ्लाइट बहुत रिले था रात को दस बचे मैं यारपोर्ट से बाहर आया मुझे कैप, टैक्सी, बासेस नहीं मिला मैं यारपोर्ट से बाहर देर किलोमेटर पैदल हायोय तक आये हावय के उपर से मुझे टैक्सी मिला था राम जन्मभुमी टेंपल के लिए अईतधम राम जन्मभुमी टेंपल से यारपोर्ट के डिस्टेंस है 13 किलोमेटर अब 500 रूपीज देके टोटो रिजब करके यारपोर्ट तक जा सकते हो अईतधम राम की पड़ी, लतामंगेस करचाक, सारायो नया घट और धर्मपत से आपको बासेज मिलेगा यारपोर्ट जाने के लिए ये इलेक्ट्रिक बास है बास में ओनली 40 रूपीज देके आप यारपोर्ट जा सकते हो अगर आपको यारपोर्ट के लिए डाइरेक्ड बास न मिले तो आपको भरतपुर के लिए बास लेना है बास यारपोर्ट के आगे 0,5 किलोमीटर हायोए के उपर छोड़ेगा जैस्यीरम भाया हायोए से आपको टोटो मिलेगा यारपोर्ट के लिए यहां से हमें अभी 1.5 किलोमीटर पैदेल चलना है यहां पर टोटो भी चलता है तब भी मॉर्निंग का टाइम है भी टोटो दिखाई नहीं दे रहा है चलिए ऐसे भी पैदेल चल सकते हैं पैदेल हम लोग पहुंच सकते हैं महारिसी बाल में की इंटरनेशनल एयारपोर्ट अगर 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 पहुंचने के लिए डायरेट बास ओटो टैम्पु कुछ भी ना मिले तो आप पैदेल आजाए एयारपोर्ट के बहार ए रास्ता एयारपोर्ट से आ रहा है आपको 1.5 किलोमीटर पैदेल आना है यह हाई वे हाई वे से आपको बहुत सारे बासेज मिलेगा ओटो मिलेगा टैम्पु मिलेगा आएदधा धाम मेन टेम्पेल पहुंचने के लिए एएदधा धाम सारभीस रोड बास्टन से राम जन्मभूमी टेम्पेल का डिस्टन से एप्रॉक्स 8 किलोमेटर एड़ किलोमेटर रास्ता पैदल जाने में आप बोरू नहीं होगे क्योंकि रोट के दोनों साइट आपको ऐसे राम काथा पैंटिंग देखने को मिलेगा देखिए कितिनों खुबसुरोद है आप यारपोट के आंदर अना पीना थोड़ा सा महांगा होता है आप चाय लीजिए कोफी लीजिए थोड़ा सा महांगा आते हो यारपोट एंट्री गेट दिख रहा है और यारपोट एंट्री गेट से आप 100 मिटर आगे आओगे में रस्ते पर आओगे तो इधर राइट अन साइट में आपको दो रेस्टुरेंट दुकान मिलेगा चिदर से आप चाय नास्ता कर सकते हो एह है प्रोभु स्री राम जन्मभुमी महारिशी बाल्मी की इंटरनेशनल एयरपोट में इंट्रांस दूसरा शिटी से आप अगर आगर आप आराइबल के बाद आप आप एयारपोट के बाहर आओगे बाहर आपको इलेक्टरी बासेस मिलेगा आप बाई बास 30 रुपीज देके या फिर आपक तक 500 रुपीज अगर आप 5% हो 5% 100 रुपीज में एक रोटो सेयर करके आप अधाधाधाम टेंपल जा सकते हो एक गेड़ देखो कितना बिसाल गेड़ है बहुत सुन्दर है एक गेड़ से एंट्री करके सामने ही है महारिशी बाल्मी की इंटरनेशनल एयरपोट टार्मिन टार्मिनल टू एंट टार्मिनल टी अभी टायर हो रहा है जब टायर हो जाएगा फिर से हम लोग आके इधर वीडियो करेंगे और एयरपोट का सामने इधर है पार्किंग एरिया अब इधर अपने पाई कार इधर पार्क कर सकते हो चलिए अभी एयरपोट के अंदर चलते हैं बट एयरपोट के अंदर जाने के लिए ओरिजिनल टिकिट चाहिए या फिर आप बोडिंग पास लेके भी आंदर जा सकते हो और साथ में चाहिए फोटो आईडी प्रूव जैसे आधर कार्ड, भूटर कार्ड, पैन कार्ड, प सकते हो, मोहरी सी बालमी की इंटरनेशनल एयरपोट डिपर्चर गेट है 2, D1 and D2, and arrival gate है 1, A1, अगर अब एयरपोट बास या पी टोटो में आओगे, बास टोटो एयरपोट के डिपर्चर गेट तक नहीं आएगा, अगर अब टैक्सी में एयरपोट आओगे, टैक्सी एयरपोट से ओधधम के लिए डायरेट इलेक्ट्रिक बास चालू होगा, टिकेट और अधर कार्ट सो करके अंदर आ गए, अंदर एंट्री करके आपका राइट और लेप साइट में बैगेज काउंटर और ये उपर देखे, उपर पूरा राम कथा, आप देख सकते हो, ब जो चेक-इन बैगेज आप डिपोजिट करोगे, उस पे कोई भी मोबाइल फोन, चारजर ये नहीं होना चाहिए, आप उस पे सिर्फ अपने कापडा राख सकते हो, चलिए बैग डिपोजिट करते हो, अपने जो एयरलाइन का टिकेट बूक ये हो, उसी एयरलाइन का काउ आपको बैगेज डिपोजिट करना है और बोरिंग पास भी आप इधर से कलिट करते हैं, फिर उधरे सिकुरूटी चेकिंग गेट, फाइनल सिकुरूटी चेकिंग के बाद फिर आपसे मिलते हैं, अभी आपको एयरलाइन का काउंटर में आके जामा करना है, वीडियो में जाने से पहले देड़ मिनिट का कॉमर्शियल ब्रेक हैर फोल इच एफ ब्री सेजिन प्रोब्लेम हावेवर इट फिक्स इन मॉन्सुन पहले मेरा बहुत हैर फोल हो रहा था हैर कम करते टाइम पीलो कोवर टावल हर जगा हैर दिखाई दिखाई देता था इसका मुझे एक प अपलाई करना बहुत ज़्यादा लेंदी प्रोसेस है यहां का स्मेल ओ भी अच्छा नहीं होता है सो फ्रेंट एसा प्रोब्रेम का स्लेशन लेके आये है मामार्थ हैर फोल कांट्रोल इंडियास नामबर वान मामार्थ ओनियोन सेंपू मेक्स रूट स्ट्रॉंगर एंड रिड्यूस हैर फोल बाई 90 परसेंट नो टॉक्सिन नो सालफेट मामार्थ ओनियोन सेंपू वी तोनियोन एंड प्लैंट केराटिन पहले आपको कोईन साइच अब सेंपू लेकर पूरा बालो में अपलाई करना है और हलका हलका सा मैसेज करना है ए रेगुलर यूज करने स सेंपू और होगoter होगा और हो बंध हो जाएगा होग करके और भी एक्टिव रेजल्ट के लिए आप हैर में अपलाई कर सकते हो मामार्थ ओनियोन कॉंडिसोनर हूई वी तोनियोन एंड कोकोनेट मामार्थ औनियोन कोंडियो सेंपू मेंक क्या स्ट्रोंग का ज्यादा मामर्थ दोसो चलिस मिलिट्र और प्लास्टिक रिसेकल करते हैं मामर्थ प्रोड़क्ट अल्सो एवलीबिल ओन अमाजन फ्लिपकर्ड नाइका एंड पर्फिल और अभी तो मामर्थ का कोई भी प्रोड़क्ट आप अपने घर के पास नियारबाइ स्टोर में जाके भी पर्चेस करोगे और मेरा प्रोमो कोड राइडर्स2024 यूज करोगे तो आपको हार एक प्रोड़क के उपर 20 पासेंट डिस्काउंट मिल चाहेगा तो फ्रेंड अभी जाओवर पार्चेस करो मामर्थ फेयरफॉल कंट्रोल इंडियास नामबर वान ओनियोन सेंपू एंड क चेक इन करके अभी हम एरपोर्ट के अंदर आगा है देख सकते हो ज्यादा बड़ा एरपोर्ट नहीं है ओनली 300 प्रेंजर कापसिटी है टर्मिनल वान मिल्डिंग में बैटने का फेसिलिटी है इधर फूट कोड है उपर फास्ट प्लोर में है वास्रूम फेसिलिटी है व अभी यह दो फूट स्टोल है एक है स्वीट का और एक है स्नैक्स का एक नमबर डिपर्चर गेट जिधर फूट स्टोल है और उसी के साइड में है चार्जिंग पोर्ट अईधा एरपोर्ट से आज हम लोग ट्राभेल कर रहे हैं इंदिरगंति इंटरनेशनल एरपोर्ट टार्मिनाल 3 पहले हमारे बोरिंग ताइम था बारा बच के 55 मिनिट बाट फ्लाइट रिसीड्यूल हो के नया टाइम हुआ है 1155 एम क्योंकि आज है 25 जन्वरी काल 26 जन्वरी काल दिल्ली में बहुत ज़्यदा हाइज सीकूरिटी है इसलिए रिपॉंट हुआ है हमारे फ्ल किया था में गुगूल प्लाटफर्म से फ्लाइट का डिकेट गुक किया था आप चाहो तो मेंग माइट विद गुआई भीवो स्काइश के नरा ऐसे बहुत सारे ओन्लाइल प्लाटफर्म मिल जाएगा उधर से आप फ्लाइट का डिकेट कर सकते हो 1147 अभी बोरिंग जाएगन में लेते हैं और था धाम मिट्टी को जैस्री राम अब फ्लाइट में बोर्ड करेंगे बोर्डिंग स्टार्ट हो गया है मेरा सीट नंबर है 30A विन्डो साइट अब फिर्च आएगे जैस्टी राँ अब हम अपने सीट में आ गए एक्चली मेरा सीट है विन्डो साइट लेकिन मातजी ने इदर बैठे है इसलिए बीच में बैठा हूँ इदर से भी कौभर कर लेंगे अब कहां से आ रहे हो विकानिर दर्शन हुआ तैसे दर्शन रहा रहा रोट पड़ी आयर इंडिया एक स्पेस का फ्लाइट काफी अच्छा है और लेक स्पेस भी आपको काफी अच्छा लेक स्पेस मिलेगा देखें इस सामने सीट में अब एक टी टेबिल जीदर से आओ स्नेक्स ले सकते हो ना कर सकते हो लैप्टब लेके काम कर सकते हो इधर इमर्जेंसी गाइड़ बूक मेनू है जो आप और दे सकते हो बोमिटिंग बैग भी है इस पर यह है वाटर बोटल होल्डर डास बीन इधर आप सेड़ बेल्ट लागा नए अबर पर इमर्जेंसी होब तो इधर से मास्क भी जाए जयेड़ बूदेक जुटे कि जुटे किनने कम स्कूरीशा तुर सेडा दाख के लेंडुल। प्रवाद के बाद सीटेव इसंट आप होने के बाद एक पीछे के साइड रोट रिस्टिबूट करेगा यह फ्री आप कोस्ट है फ्लाइट के अंदर चीप गोल डिंग्स ले सकते हो बाट थोड़ा महा होता है फ्लाइट के अंदर टोटाल चार बात्रूम वास्रूम होता है एक पीछे के साइड है दो और आगे का साइड में दो अभी टाइम है 1.41 पीएम अभी हम लोग पहुंचें दिल्ली आरपोर्ट, इंडियास बीजीएस्ट आरपोर्ट, इंद्रेगंधी इंटरनेशनल आरपोर्ट फ्लाइट के अंदर ही एनॉंस्मेंट होगा आपका लागेज व्याक कौन सा बेल्ट नमबर पे आएगा 26 जनॉरी के लिए दिल्ली आरपोर्ट में हाई अलरट जारी था इसलिए मैं बीडियोग्राफी दिल्ली आरपोर्ट में नहीं किया आप से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में तब ते के लिए पाई आप लोग बहुत अच्छे रहे हैं खुश रहे हैं आप लोग